मैं doctor Jagdish Prasad Meena, assistant professor E F M, आर्थिक प्रशासन एवं वित्तीय प्रबंध। विद्यार्थियों, आज अध्ययन करेंगे कार्यशील पूंजी के प्रकार, जो बीकॉम सेकेंड ईयर के वित्तीय प्रबंध के तत्व पेपर में के सिलेबस में है। कार्यशील पूंजी का वर्गीकरण निम्न दो आधारों पर किया जाता है। पहला है अवधारणाओं के आधार पर, दूसरा आवश्यकताओं के आधार पर। अवधारणाओं के आधार पर कार्यशील पूंजी अवधारणाओं के आधार पर दो प्रकार की हो सकती है। फर्स्ट है सकल कार्यशील पूंजी, ग्रोस वर्किंग कैपिटल। सकल कार्यशील पूंजी का आशय संपूर्ण चालू संपत्तियों के योग से होता है। चालू संपत्तियों में नकद, बैंक शेष, देनदार, स्टॉक तथा पूर्वदत्त भुगतान आदि सम्मिलित होते हैं। कुछ विद्वान इसे चक्रीय पूंजी की संज्ञा देना अधिक उपयुक्त समझते हैं। शुद्ध कार्यशील पूंजी चालू संपत्तियों के चालू दायित्वों पर आधिक्य की राशि को शुद्ध कार्यशील पूंजी के नाम से जाना जाता है। आधुनिक विद्वान इस अवधारणा को उपयुक्त मानते हैं। सेकंड है आवश्यकताओं के आधार पर। आवश्यकताओं के आधार पर कार्यशील पूंजी को भी दो भागों में डिवाइडेड किया गया है, स्थायी अथवा नियमित कार्यशील पूंजी। कार्यशील पूंजी की वह राशि जो व्यवसाय के सामान्य संचालन के लिए नियमित रूप से चालू संपत्तियों में विनियोजित रखी जाती है, वह नियमित या स्थायी कार्यशील पूंजी कहलाती है। ये कार्यशील पूंजी संस्था में स्थायी तौर पर रखी जाती है, जैसे कच्चे माल का न्यूनतम स्तर, स्टॉक में न्यूनतम तैयार माल, न्यूनतम बैंक या नकद शेष आदि। परिवर्तनशील या मौसमी कार्यशील पूंजी नियमित कार्यशील पूंजी के अतिरिक्त व्यवसाय के सुविधापूर्वक संचालन के लिए वर्ष के दौरान मौसमी कार्यशील पूंजी की भी आवश्यकता पड़ती है। ये पूंजी की राशि व्यवसाय के कुछ समय विशेष पर व्यापार की अधिकता या समय विशेष पर कच्चे माल की उपलब्धता के कारण हो सकती है, जैसे सूती वस्त्र उद्योग में कपास की फसल पर वर्ष भर की कपास खरीद कर रखना होता है।
स्थायी एवं मौसमी कार्यशील पूंजी को निम्न माध्यम से स्पष्ट किया जा सकता है। व्यवसाय के दिन प्रतिदिन के कार्यकलापों में कार्यशील पूंजी की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। उचित मात्रा में स्थायी संपत्तियों का प्रबंध कर लेने मात्र से ही व्यवसाय का संचालन नहीं किया जा सकता, बल्कि इन संपत्तियों का पूर्ण उपयोग करके ही व्यवसाय में लाभ कमाया जा सकता है। स्थायी संपत्तियों का पूर्ण उपयोग कार्यशील पूंजी के उचित प्रबंध पर निर्भर करता है। व्यवसाय की सामान्य कार्रवाई का व्यवस्थित संचालन करने के लिए कच्चा माल खरीदने, उसे निर्मित माल में बदलने, माल की बिक्री व्यवस्था करने तथा ग्राहकों को उधार माल बेचने आदि की आवश्यकता होती है। इन सब के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता पड़ती है। व्यवसाय में कार्यशील पूंजी का महत्व मनुष्य शरीर में रक्त प्रवाह की भांति है। जिस प्रकार मनुष्य का स्वास्थ्य रक्त प्रवाह अधिक होने व कम होने से बिगड़ जाता है, ठीक उसी प्रकार कार्यशील पूंजी की व्यवस्था छिन्न भिन्न होने से व्यवसाय की स्थिति बिगड़ जाती है तथा ये प्रगति की बजाय पतन की ओर जाने लगता है। कार्यशील पूंजी प्रमुखतः व्यवसाय की निम्न आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। फर्स्ट है कच्चा माल खरीदने के लिए आवश्यक वित्त पोषण की व्यवस्था करना। सेकंड, कच्चे माल को निर्मित माल में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक मजदूरी व ऊपरी व्ययों का भुगतान करना। <coughs> तीसरा, उचित विक्रय व्यवस्था कर संस्था को आत्मनिर्भर बनाना। कार्यशील पूंजी का प्रयोग विभिन्न प्रत्यक्ष व्ययों के तत्काल भुगतान के लिए किया जाता है। साधारणतः इन व्ययों का भुगतान माल विक्रय से पूर्व ही किया जाता है। आधुनिक व्यवसाय में जहाँ प्रतिस्पर्धा अधिक होती है, विक्रय की उचित मात्रा बनाए रखने के लिए उधार माल बेचना आवश्यक होता है। बेचे गए माल की वसूली कुछ समय पश्चात होती है, लेकिन इस समय के दौरान व इस समय से पूर्व विभिन्न प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष व्ययों जैसे सामग्री, बिजली, पानी, मजदूरी, किराया आदि निरंतर व्यय होते रहते हैं। आय तथा व्यय के समयों में होने वाले अंतर के कारण संस्था को कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होती है। यदि संस्था भूमि, मशीन, औजार आदि स्थिर संपत्तियों की व्यवस्था कर लें, लेकिन व्यवसाय के सामान्य कार्यों के लिए कार्यशील पूंजी की व्यवस्था न कर सके तो संस्था सफल नहीं हो सकती। अतः वित्तीय योजना बनाते समय स्थिर संपत्तियों की सुदृढ़ व्यवस्था के साथ साथ पर्याप्त कार्यशील पूंजी की व्यवस्था भी होनी चाहिए।